नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे, मजे में होंगे। तो दोस्तों शुरू करते हैं बी बी एल का चौबीसवां match Sydney Sixer versus Brisbane Heat. अभी आ, क्या हो रहा है कि मैच जो है, दो मैच सिडनी सिक्सर के दोनों के दोनों मैच पिछला ये बारिश की वजह से मैच खराब हो गया है। अब ये तीसरा मैच है, देखते हैं बारिश इसमें इंटरप्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। फिर भी अब जो ज़रूरी बात है वो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये जो मैच है ना, जिस ग्राउंड पर ये मैच होने जा रहा है, पूरी बी बी एल में एक बार इस ग्राउंड पर एक मैच होता है। तो इसमें हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि पहला नंबर कि जो ग्राउंड है वो किस तरीके से बिहेव करने वाला है, इस ग्राउंड पर किस तरीके से बैटिंग जो है वो परफॉर्म करता है, किस तरीके से बॉलिंग ऑर्डर काम करता है यहाँ पर। इसके बाद जानेंगे दोनों ही टीम के जो बैट्समैन हैं, कौन कौन से जो बैट्समैन हैं वो हमारे लिए ट्रम्प कार्ड साबित होंगे, कौन कौन से ऐसे बैट्समैन हैं जिन्हें हमें अपने टीम से ड्रॉप करना चाहिए, ट्रम्प प्लेयर कौन से होंगे इस मैच में, वो तीन से चार ट्रम्प प्लेयर जो इस मैच में कंप्लीटली निकलने वाले हैं। जैसे मैंने आज बताया था ना आपको कि यू ए ई और अफगानिस्तान के मैच में नवीनुल हक पक्का डी टी बनकर जाएगा, कंप्लीटली डी टी बनना ही चाहिए उसे। जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं वो तीन विकेट ले चुका है। मैंने आपको बोला था आर्यन लाकरा के बारे में कि ये फ्लॉप हो सकता है आज के मैच में, इसे ड्रॉप करने की कोशिश कीजिएगा, और वो फ्लॉप हुआ। तो दोस्तों जो प्लेयर्स मुझे लगता है, जो सिचुएशंस दिखाई देती हैं उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को बोलता हूं, और लगभग अस्सी से नब्बे परसेंट वो चीज़ें होती हैं। तो उसी तरीके से इस मैच में किस तरीके से चीज़ें होने वाली हैं, घटने वाली हैं, उन सारी टर्म्स कंडीशन पे आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। चलिए चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। Sydney Sixer versus Brisbane Heat twenty fourth चौबीसवां match है ये बिग बैश लीग दो हज़ार तेईस चौबीस का। ये जो ग्राउंड है ये है इंटरनेशनल स्पोर्ट्स स्टेडियम, ठीक है, कॉफ्स हार्बर। यहाँ पर बुधवार तीन जनवरी दो हज़ार तेईस, तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस, अभी तेईस वाला आदत गया नहीं है, तीन जनवरी दो हज़ार चौबीस को ये मैच साढ़े बारह बजे से ये मैच होगा, याद रखिएगा। बारह बजकर पैंतीस मिनट पर यह मैच शुरू होगा और उम्मीद है कि बारह बजे के आसपास हमारे को लाइनअप्स जो है इस मैच का देखने को मिलेगा। अब आइए बात करते हैं हम लोग पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो पिछले मैच में खेले थे उनके बारे में अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पर जो जरूरी है वो ये कि फिलिपी और विंस ये दोनों ओपनिंग करने आ सकते हैं। डी हॉजेज हैं, हेनरिकस है, जॉर्डन सिल्क है, एडवर्ड्स है, जी जे डेविस है, Sean Abbott, Dwarshuis, Jackson Bird and Steve O'Keefe, ये जो होंगे ये पॉसिबल प्लेइंग इलेवन होंगे सिडनी सिक्सर की तरफ से। ब्रिस्बेन हीट की तरफ से जोश ब्राउन और Colin Munro, Nathan McSweeney. Nathan McSweeney पर फोकस कीजिएगा, इस मैच में ये खिलाड़ी ट्रम्प कार्ड साबित हो सकता है। मैट रेंशा है, सैम बिलिंग्स है, वॉल्टर है, एक्स बार्टलेट है, नेसर है, जॉनसन है, स्विप्सन है एंड कुनमैन है। देखिए यहाँ पर दोस्तों पता है क्या है, थोड़ी सी ना चीजें समझने की क्या जरूरत है कि ब्रिस्बेन हीट की तरफ से आप देखिए, अगर कंप्लीटली बैट्समैन की बात करें तो यही बैट्समैन है, ओनली फाइव, बाकी के सारे ऑलराउंडर और इनको हम ऑलराउंडर या बॉलर्स ही मान के चलते हैं, चाहे वो पी वॉल्टर हैं, एक्स बार्टलेट हैं, एम नेसर हैं। ये लोग भले ही ये नेसर और वॉल्टर ऑलराउंडर हो, बट ज़्यादातर इनसे बैटिंग से उतने हमारे को उम्मीद नहीं होता है। तो ओवरऑल इनके यहाँ बॉलर्स की संख्या जो है ना वो ज़्यादा है। कैसे इनको यूज़ करना है मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ, ध्यान से देखिए। चलिए चलते हैं, सबसे पहले हम लोग ग्राउंड पर चलते हैं, ठीक है, कि sports stadium, international sports stadium Coffs Harbour के अंदर किस तरीके से जो पिछले दो मैचेज हुए हैं वो किस तरीके से घटित हुए। देखिएगा, समझने की क्या जरूरत है। एक मैच हुआ जहां पर सिडनी सिक्सर ने बैट फर्स्ट किया तो एक सौ इक्यावन रन बनाए, चार विकेट गिरा, फास्टर को एक विकेट और स्पिनर को तीन विकेट मिले थे। वहीं पर पर्थ स्कॉर्चर ने इस मैच को एक सौ बावन रन पर पांच विकेट गिराए और ये रन चेस कर लिया। चार विकेट फास्ट बॉलर को और एक विकेट स्पिनर्स को मिले थे। दूसरा मैच हुआ दूसरे साल, यहां पर सिडनी सिक्सर ने दो सौ तीन रन बनाए पांच विकेट पर, पांच विकेट पर दो सौ तीन रन, दो विकेट फास्ट बॉलर को, दो विकेट स्पिनर को, एक रन आउट हुआ था। सिडनी थंडर यहां पर एक सौ चौवालीस रन पर ऑल आउट हो गई थी और फास्ट बॉलर को चार विकेट और स्पिनर को पांच विकेट मिले थे। तो अगर ध्यान से देखा जाए तो यहां पर अगर सिर्फ एक इस मैच को हटा दिया जाए, सिर्फ इस एक मैच में एक विकेट स्पिनर को मिला था, तो उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो दोनों ही इनिंग में मिलाकर देखा जाए तो स्पिनर्स को विकेट मिल रहे हैं, स्पिनर्स को विकेट मिल रहे हैं, फास्टर्स को विकेट तो मिल रहे हैं एक से दो विकेट, लेकिन स्पिनर्स को विकेट हो सकता है ज्यादा मिले। पहली नंबर बात। दूसरा नंबर जो चीजें समझ में आ रही है वो ये है कि यहां पर बैलेंस्ड एक, भले लोग कह दे बैटिंग विकेट है, भले ही लोग कह दे बॉलिंग विकेट है, बट स्टिल मैं आपको अभी भी यही बोलूंगा कि ये एक बैलेंस्ड विकेट कहा जाएगा। रीजन क्या होगा कि देखिए, बात को समझने की कोशिश कीजिएगा, यहां पर विकेट्स ज्यादा नहीं गिर रहे हैं। आप देखिए, पहला जब मैच हुआ था तो चार विकेट गिरा, दूसरे मैच में पांच विकेट गिरा, सेकेंड इनिंग में भी यहां पर पांच विकेट गिरा, ये टीम एक कोलैप्स्ड हो गई। तो ओवरऑल अगर देख रहे हैं तो फर्स्ट इनिंग में ज्यादा विकेट नहीं गिरा। फर्स्ट इनिंग में भले ही टीम बीस ओवर में एक सौ पचपन रन बनाए, बट विकेट ज्यादा नहीं गिर रहा है। तो फर्स्ट फर्स्ट इनिंग में बॉलर्स को कम रखने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में विकेट्स कम गिर रहे हैं। लेकिन अब क्या करना है कि अगर बॉलर कम रखेंगे तो क्या करना पड़ेगा, हो सकता है एक ही बॉलर दो विकेट लेकर चला जाए, या ये हो सकता है कि चार बॉलर मिलकर एक एक विकेट लेकर चले जाए, ऐसा भी हो सकता है। तो उस तरीके से हमें क्या करना पड़ेगा, प्लेयर्स को अपने रोटेट करना पड़ेगा। समझ लीजिएगा जो मैं समझाना चाहता हूं, ठीक है। सेकेंड इनिंग में आपको बॉलर्स को ज्यादा रखना पड़ेगा, क्योंकि सेकेंड इनिंग में यह भी हो सकता है कि रन चेज ना हो, टीम ऑल आउट हो जाए। तो मान लेते हैं कि एक टीम हम ऐसा बनाएंगे जिसमें रन चेज हो जाए, वहां पर बॉलर कम रखेंगे, और एक टीम ऐसा बनाएंगे जिसमें सेकेंड इनिंग में रन चेज ना हो पाए, वहां पर हम लोग थोड़ा सा बॉलर्स की संख्या बढ़ा देंगे, स्पिनर्स को भी और फास्टर्स को भी, ठीक है। उस तरीके से टर्म्स कंडीशन पे हम यहाँ पर अपनी टीम बना सकते हैं। अब आइए बात करते हैं कि यहाँ पर बैटिंग ऑर्डर किस तरीके से काम करने वाला है। तो देखिए, कॉफ्स हार्बर हार्बर के अंदर अगर ध्यान से देखा जाए तो जो पहला मैच हुआ यहाँ पर दोनों ओपनर ठीक ठाक परफॉर्मेंस किए। इसके बाद जब दूसरा मैच हुआ तो यहाँ पर देखिए एक ओपनर ने एक सौ एक रन बनाए, फिर वन डाउन वाला जो प्लेयर है तैंतालीस रन बनाया। दो मैचेस का रिजल्ट देखा जाए तो ओवरऑल सारे प्लेयर्स काम कर रहे हैं। और जब ऐसा होता है या तो बैटिंग विकेट होता है या बैलेंस्ड विकेट होता है। बैलेंस्ड विकेट भी वहां पे भी कह सकते हैं। देखिए एक विकेट ऐसा होता है, विकेट्स कई तरह के होते हैं। विकेट्स एक होता है जहां पर स्टार्टिंग में रन लगते हैं, ओपनिंग जोड़ी या वन डाउन तक अच्छे खासे रन बनते हैं। मतलब कि आपने कई बार ऐसे मैचेस देखे होंगे दोस्तों जिसके अंदर आपने देखा होगा कि स्टार्टिंग में ओपनर आए और तीस चालीस रन ठोक डाले, वन डाउन वाला आया वो भी तीस चालीस रन ठोक दिया। इसके बाद के जितने बैट्समैन है ना, आओ सनम जाओ सनम, मतलब आए गए आए गए आए गए और रन नहीं लगते हैं। जहां पर पता चलता है कि ग्यारह ओवर में एक सौ बीस रन हो गए, वहीं पर बीस ओवर में मात्र एक सौ साठ रन बने। समझ रहे हैं? तो वो भी एक तरीके का बैलेंस्ड विकेट ही कहा जाता है। मतलब एक ऐसा विकेट जहां पर स्टार्टिंग में तो बैटिंग फ्रेंडली हो जाता है, लेकिन धीरे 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 वो बॉलिंग फ्रेंडली हो जाता है और सेकेंड इनिंग में चल के वहां पर रन चेस नहीं हो पाते। उसी तरीके का ग्राउंड यहां पर ये होने वाला है। समझ गए? तो हमको क्या करना है हम लोगों को कि दोनों ओपनर में से किसी एक ओपनर को अपनी टीम में शामिल करेंगे और ये भी देखेंगे कि क्या दोनों ओपनर चल सकते हैं या नहीं। अगर दोनों ओपनर, बात को ध्यान से समझिएगा, अगर दो ओपनर हैं, जैसे फर्स्ट इनिंग में ब्रिस्बेन हीट अगर बैटिंग कर रही है और कॉलिन मुनरो और आपके जोश ब्राउन है, ठीक है, मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं, दोनों पिछले तीन मैच से कंटिन्यू तबड़तोड़ खेलते हुए आ रहे हैं और इस मैच के अंदर कंप्लीटली कंफर्म है या तो दोनों फ्लॉप होंगे या दोनों में से कोई एक फ्लॉप होगा, क्योंकि कोई भी टीम के प्लेयर दोस्तों कंटिन्यू परफॉर्मेंस नहीं दे सकता। दो मैच में देगा, तीन मैच में देगा, चौथे मैच में उसे फ्लॉप होना ही होना है। तो उस तरीके से चीजें यहां पर होने वाली है। तो ओपनिंग जोड़ी, दोनों ओपनिंग जोड़ी में से किसी एक को रखेंगे, तीन और चार में से किसी एक को, पांच और छह में से किसी एक प्लेयर को रखेंगे, सिर्फ तीन, ठीक है। अब आइए बात करते हैं हम लोग सेकेंड इनिंग की। सेकेंड इनिंग की अगर बात करें तो यहां पर भी वही चीजें घटित हो रही हैं। देखिए यहां पर दो नो ओपनर फ्लॉप हो गए, फिर एक ओपनर यहां पर अच्छा चला, फिर वन डाउन का प्लेयर ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है। तो टॉप फोर में से कोई तीन बैट्समैन को हम अपने टीम में शामिल करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा टॉप फोर टॉप फाइव में से सिर्फ तीन बैट्समैन को हमें या दो बैट्समैन को अपने टीम में शामिल करना है। वो कौन होंगे मैं आपको अभी जब टीम बनाऊंगा तब आपको बता दूंगा, इस चीज को ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। इसके बाद आइए चलते हैं हम लोग सिडनी सिक्सर के जो बॉलर्स हैं, वो बैट्समैन हैं, वो किस तरीके से परफॉर्मेंस किए हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले मैं एक वीडियो लेकर आऊंगा जीएल एक्सपर्ट वाले चैनल पर, जिसके अंदर मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि जो इंडिया और साउथ अफ्रीका का जो टेस्ट होने वाला है, बहुत सारे लोगों के कमेंट और मैसेज आ रहे हैं कि टेस्ट वाले मैच का मतलब वीडियो लेकर आइए। तो मैं पहले तो आप लोगों को वो टीम बनाऊंगा, दिखाऊंगा, लेकिन मैं उसके अंदर ये आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा कि जब टेस्ट मैचेस चलते हैं तो उसमें हमें किस तरीके से टीम को कॉम्बिनेशन बनाकर, किस तरीके से रोटेशन बनाकर टीम तैयार करना चाहिए। तो कंप्लीटली वो वीडियो सुबह में आएगा, सुबह में आप लोगों को वो वीडियो में डालूंगा और आप लोग देखिएगा उसमें किस तरीके से मैं चीज़ों को एनालाइज करके आप लोगों को बताने वाला हूं और उम्मीद है कि आप सभी लोगों को बहुत हेल्प होने वाली है उस वीडियो से। ठीक है, अब आइए यहाँ पर चलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है कि जोश फिलिपी की बात करें तो उनतीस, सोलह, पच्चीस और उन्नीस रन का चार मैच के अंदर यही रिजल्ट आया है। पिछले दो मैच तो बारिश की वजह से रद्द हो गया था। ये खिलाड़ी का भी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं आया अभी तक और आएगा, बहुत जल्द आने वाला है। जेम्स विंस, जब मैंने बोला था कि इंपॉर्टेंट प्लेयर हो सकते हैं और तीन मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं, देखिए ये होता है, तीन मैच से ये खिलाड़ी फ्लॉप चले जा रहा था तो चौथे मैच में आके इसने अपना पारी बढ़िया वाला खोल दिया। ठीक है ना, अपन कहते हैं ना कि बॉल के धागे खोल दिए, एक लैंग्वेज में बोला जाता है, उसी तरीके से इस खिलाड़ी ने अपना अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिया। डी हॉजेज फर्स्ट मैच में ही आकर साठ रन ठोक दिया, तो बाकी के दो मैच में फ्लॉप हो गए। इस मैच में इंपॉर्टेंट रोल निभा सकते हैं। एम हेनरिकस की बात करें, पहले मैच में चालीस, फिर बीस, फिर तेईस, फिर पांच, इस मैच में ये भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। जॉर्डन सिल्क, थोड़ा सा मुझे डाउट आ रहा है जॉर्डन सिल्क के ऊपर, हल्का सा डाउट है कि ये चलेंगे कि नहीं चलेंगे, तो थोड़ा सा कम इनको आप रोटेट कीजिएगा। जे एडवर्ड्स, ये खिलाड़ी बैटिंग तो छोड़ दो, बॉलिंग से सबसे ज्यादा पॉइंट्स देके जा रहा है। तो चूंकि बॉलिंग में अगर देखा जाए तो ज्यादा विकेट्स नहीं गिर रहे हैं, फिर भी एक आध टीम में इनको आप लोग रखिएगा, ज्यादा टीम में रखने की जरूरत नहीं है। अब अगर बॉलर्स की बात किया है तो जैक्सन बर्ड कंटिन्यू विकेट लेके जा रहा है, ये खिलाड़ी कंटिन्यू विकेट लेके जा रहा है, इसको हमें टीम में रखना ही रखना है। बेन ड्वार्सिस, ये भी कंटिन्यू विकेट लेके जा रहे हैं, सिर्फ एक बार इनको विकेट नहीं मिला था, बाकी के टाइम पे तीन तीन विकेट तो दो बार ये खिलाड़ी लेके जा चुका है, एक विकेट पिछले मैच में भी मिला था इस, तो ये खिलाड़ी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। स्टीव केफे जो है, ये खिलाड़ी पर नजर रखिएगा, बहुत जल्द ये तीन से चार विकेट लेने वाला है। कब लेने वाला होगा मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल ये कभी भी ले सकता है। वैसे अब आने वाले तीन चार मैचेज में इस खिलाड़ी पर फोकस कीजिएगा, हर मैच में दो तीन टीम के अंदर कैप्टन बनाकर जाइएगा। जे एडवर्ड कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहा है, इसलिए इस मैच में मुझे थोड़ा सा डाउट आ रहा है जे जे एडवर्ड पे, तो थोड़ा सा आप लोग कंसीडर कर लीजिएगा। सान एबॉट को जरूर रखिएगा इस ग्राउंड पर भी, और हेड टू हेड में भी इस खिलाड़ी का रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है। हेड टू हेड का रिकॉर्ड मैं आपको दिखाने वाला हूं, वहां से आपको समझ में आ जाएगा। तो यही प्लेयर है जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। अभी तो यह चल रहा है कि कोई भी बॉलिंग करके चला जा रहा है। डी लॉरेंस आज के मैच में बॉलिंग कर गया, दो विकेट वो लेकर चला गया। मतलब भाई अब किसको रखा जाए किसको छोड़ा जाए। मैंने आ, देखा था, मैं देखा भाई ये कैसे बॉलिंग कर लिया, कुछ भी चल रहा है। अब बात करते हैं हम लोग ब्रिस्बेन हीट के बैट्समैन की, ठीक है। ब्रिस्बेन हीट के बैट्समैन की बात करें तो जोश ब्राउन की कंडीशन दो मैच में चौदह चौदह पे आउट हुए थे, इसके बाद थर्टी नाइन रन बनाए। कॉलिन मुनरो पहले दो मैच में कंटिन्यू अच्छे परफॉर्मेंस करके गए थे, बाकी दो मैच में फ्लॉप हो गए, बाकी का दो एक मैच था वो भी नहीं हुआ ढंग से। तो ओवरऑल इस मैच में ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट रोल निभा सकता है। ए मैक्स विनी की बात करें उनतीस नौ तिहत्तर, ठीक है, तिहत्तर रन का था, पिछले मैच में फ्लॉप मतलब चले नहीं, मैच ही नहीं हुआ एक तरीके से देखा जाए तो। तो इस मैच में ये इंपॉर्टेंट रोल अपना निभा सकता है। सैम बिलिंग्स की बात करें अठारह तेईस चालीस, तो एक डिसेंट बैलेंस्ड जो एक प्लेयर होते हैं ना उस तरीके से ये आ सकते हैं। अगर आप चाहें तो जे फिलिपी की जगह पे इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। पी वॉल्टर एक बार तीस रन बनाए, बाकी के दो टाइम बैटिंग से कुछ खास पॉइंट नहीं दिए, तो बैटिंग से इनसे उम्मीद हम उतना नहीं करेंगे। मैट रेनशॉ इस मैच के अंदर आपको इंपॉर्टेंट रोल निभा सकते हैं, एक तरीके से ट्रम्प प्लेयर ये भी हो सकते हैं इस मैच के अंदर। चलिए बात करते हैं ब्रिस्बेन हीट के बॉलर्स की। ब्रिस्बेन हीट के बॉलर्स की तरफ से अगर ध्यान से देखा जाए तो एम नेसर अभी आ, वो रिदम में नहीं है जो पिछले साल रिदम में थे, जब ये खिलाड़ी तीन तीन विकेट चार चार विकेट लेके जाता था। तो इस साल अभी अभी तक इनका बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं आया है और बहुत जल्द इनका बेस्ट परफॉर्मेंस आने वाला है। इस खिलाड़ी पर नजर रखिएगा। एक्स बार्टलेट कंटिन्यू परफॉर्मेंस दे रहे हैं, दो से तीन विकेट इनका देख रहे हैं, तीन तीन विकेट दो बार लेके जा चुके हैं। सेकंड इनिंग में सेकंड इनिंग में दो विकेट, फर्स्ट इनिंग में एक विकेट। तो आप इतना समझिएगा कि एक्स बार्टलेट का जो बढ़िया परफॉर्मेंस आता है वो सेकंड इनिंग में आता है। फर्स्ट इनिंग में रोटेट करना है, सेकंड इनिंग में लगभग फिक्स कीजिए। लेकिन फिर भी अभी इस मैच के अंदर थोड़ा सा मुझे इनके ऊपर भी डाउट आ रहा है। स्पेंसर जॉनसन एक से दो विकेट लेने की संभावना इनके भी दिखाई दे रहा है। मिचेल स्विप्सन एक विकेट ये कंटिन्यू हर मैच में लेके जा रहे हैं। कुहमैन जो है एक विकेट दो विकेट, ये विकेट टेकर नहीं है लेकिन कभी कभार विकेट इनको मिलता है। पी वॉल्टर एक विकेट दो विकेट तीन विकेट, पिछले मैच में विकेट नहीं मिला था, इस मैच में फिर से ये विकेट लेने की संभावना इनकी दिखाई दे रही है। अब बात करते हैं top batsman head to head. Top batsman में एम हेनरिकस का रिकॉर्ड देखिए, सोलह मैच के चौदह इनिंग के अंदर दो सौ इकहत्तर रन बनाए, चौसठ रन हाईएस्ट स्कोर है, सोलह रन का एवरेज है, ठीक है। जे फिलिपी ग्यारह मैच में दस इनिंग के अंदर दो सौ चौदह रन बनाए, बावन रन हाईएस्ट स्कोर है, उन्नीस का एवरेज है। जेम्स विंस का आठ मैच के सात पारियों में दो सौ इकतालीस रन बनाया ये खिलाड़ी, पचहत्तर रन हाईएस्ट स्कोर है और तीस का एवरेज है, तो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं इस मैच के अंदर। सोलह मैच में डी होजेस का बात करें, सोलह मैच के अंदर चौदह इनिंग में तीन सौ तिरसठ रन, पचासी हाईएस्ट स्कोर है, बाईस का एवरेज है। कॉलिन मुनरो की बात करें, नौ मैच के नौ इनिंग के अंदर दो सौ चार रन, पचास हाईएस्ट स्कोर है, ये हेड टू हेड का रिकॉर्ड है, बाईस रन इनका एवरेज है।
अब एम स्विनी की बात कर रहे हैं, चार मैच के चार इनिंग के अंदर एक सौ अट्ठाईस रन, एक ही मैच में चौरासी रन इस खिलाड़ी ने बनाया है, बत्तीस का एवरेज है, इसलिए मैंने बोला इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो सकते हैं इस मैच में। मैट रेनशा की बात करें, सात मैच के सात इनिंग में एक सौ चौरानवे रन और इनका साठ रन का जो है वो हाईएस्ट स्कोर है और सत्ताईस रन का एवरेज है, तो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी यहाँ से हो जाते हैं मैट रेनशा। इसके बाद नाथन मैक्सविनी, इसके बाद खिलाड़ी हो जाते हैं आपके ये डी हॉजे जो ये कॉलिन मुनरो, दोनों में से किसी एक को आप रख सकते हैं। इसके बाद जेम्स विंसे जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी इस मैच में दिखाई देने वाले हैं वो यहाँ पर दिख रहे हैं। बाकी का मैं अभी टीम बनाता हूं तो आपको बताता हूं। टॉप बॉलर्स अगर की बात करें, टॉप बॉलर्स कौन कौन से हो सकते हैं, तो एम नेसर दस मैच में चौदह विकेट लेके जा चुके हैं हेड टू हेड के अंदर। मिचेल स्विप्सन ग्यारह मैच में आठ विकेट, स्पेंसर जॉनसन एक मैच खेले हैं तीन विकेट लेकर गए हैं, स्टीव कैफे एक एक विकेट का रेशियो है, ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट है। शान एबॉट पंद्रह मैच में सत्ताईस विकेट, बेन ड्वार्सियस चौदह मैच में पंद्रह विकेट, जैक्सन बर्ड ग्यारह मैच में नौ विकेट एंड एक्स बार्टलेट का हेड टू हेड में रिकॉर्ड कम है, इसीलिए मैंने बोला कि थोड़ा सा इन पर हल्का सा डाउट सा आ रहा है। अब आइए चलते हैं हम लोग टीम तैयार करते हैं। उससे पहले जो लोग, जो मेरे भाई अभी तक क्राउन इलेवन डाउनलोड नहीं किए हैं, क्राउन इलेवन डाउनलोड कीजिए। फैंटेसी का एक नया ऐप और भी बहुत सारे यहाँ पर गेम्स हैं जो आपको खेलते हुए खेलने को मिलेगा, दिखाई देगा, वहां पर आपको खेलने को मिलेगा, उस पर भी खेलकर आप अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर कंपटीशन कम है, कंपटीशन कम है तो जीतने की संभावनाएं भी आपको यहाँ पर ज्यादा है। जिस तरीके से जो मैं आपको एनालिसिस बताता हूँ, सेम एनालिसिस के थ्रू आप वहां पर टीम बनाइए, मुझे उम्मीद है आपको रिस्पॉन्स बहुत बढ़िया मिलेगा। पिन कमेंट के अंदर मैंने यहाँ पर आपको लिंक दे रखा है, जाइए डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए, खेलिए। लकी स्टार्स के थ्रू भी आप अपनी टीम सेलेक्ट कीजिएगा और जब आप टीम सेलेक्ट कीजिएगा तो वहां पर कार्ड्स आएगा, कार्ड पे क्लिक करना है, जो खिलाड़ी आपके टीम में होंगे तो वहां से भी आपको बोनस मिलेगा और वो बोनस आपके वॉलेट में जुड़ेगा, जहां से कि आप और एक्स्ट्रा टीम तैयार कीजिएगा, आपको वहां पर कोई भी इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो जाइए डाउनलोड कीजिए और एक्सपीरियंस शेयर कीजिए। चलिए चलते हैं, टीम बनाते हैं। टीम के पहले हम एक बार देखते हैं यहाँ पर कि हमारे लिए यहाँ पर ट्रम्प प्लेयर कौन कौन होंगे। हालांकि बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं दोस्तों जिनकी सिलेक्शन परसेंट इस टीम इस मैच के अंदर बहुत ही कम है, ध्यान दीजिएगा इस बात को। ये देखिए दोस्तों, इतने सारे खिलाड़ी हैं। सबसे पहला तो यहां पर देखिए, ये जो खिलाड़ी आपको दिखाई दे रहे हैं ना, ये खिलाड़ी के सिलेक्शन परसेंट बहुत ही कम है और मुझे इतना कंफर्म पता है इन चारों में से कोई दो खिलाड़ी पक्का आज इस मैच के अंदर डी टी बनने वाले हैं ड्रीम टीम में, ठीक है। उसमें से एक उम्मीद है कौन, मैट रेनशा, ठीक है, मैट रेनशा या जोश ब्राउन, दोनों में से कोई एक, और यहाँ पे के पैटरसन या जे डेविस। चूंकि जे डेविस से बॉलिंग भी कराया जा रहा है तो थोड़ा सा नजर रखना है, क्या पता इनसे फिर से इनसे बॉलिंग करा दी जाए, अगर विकेट मिल गया तो किसी बैट्समैन से ज्यादा पॉइंट्स देकर चला जाएगा। तो इन चारों में से कोई दो खिलाड़ी इस मैच के अंदर डी टी बनेंगे। नाथन मैक्सवेनी पर थोड़ा सा नजर रखना है। रीजन कि इनका रिकॉर्ड आपको मैंने अभी दिखाया, रिकॉर्ड ठीक ठाक है हेड टू हेड का। शान एबॉट इंपॉर्टेंट खिलाड़ी होंगे इस मैच में, ट्रम्प प्लेयर साबित हो सकते हैं। इसके बाद इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, या तो स्पेंसर जॉनसन या कोमेन। लेकिन अब आपको मैं पहले बता दूं, अगर आप इन चारों में से किसी दो को रख रहे हैं, शान एबॉट को रख रहे हैं, तो फिर इन तीनों को आप क्या करिएगा, ड्रॉप कर दीजिएगा। अब अगर इन चारों में से किसी, जैसे मान लीजिए आपने मैट रेनशा को रखा, ठीक है, मैट रेनशा को रखा, नाथन मैक्सविनी को रखा, तो शान एबॉट को रखा, ठीक है, तो आपको क्या करना है, इन फिर यहां से किसी एक को अपनी टीम में शामिल करना है। आप एक काम कीजिए, शान एबॉट को फिक्स कर दीजिए, ठीक है, तो आपके लिए इजी हो जाएगा। शान एबॉट को फिक्स कर दीजिए, इनमें से दो को रखिए और यहां से एक को, ठीक। अब क्या कीजिए, अगर इनमें से एक को रखते हैं, यहां से एक को रखते हैं, तो इनमें से किसी एक को, इसी तरीके से प्लेयर्स को चुनना है। समझ गए? नहीं समझे फिर से बता रहा हूं। जैसे ये मान लेते हैं चार खिलाड़ी हैं, आपने क्या किया, एक एक टीम के अंदर इन दोनों को रखा, मैट रेनशा, के पेटरसन, तो आपको क्या करना है, फिर इस खिलाड़ी से यहां से आपको इसको लेना है, ठीक है, एक तीन, और फिर आपके पास शान एबॉट हैं। तो उस तरीके से देखा जाए तो आपके पास चार खिलाड़ी हो गए, एक दो तीन चार, ठीक। इन इन सारे में से चार खिलाड़ी को आपको चुनना है। हो गया इजी। अब देखिए, अब एक बात और बताता हूं। मान लेते हैं कि आपने इन दोनों को रखा, ठीक है, और आपने इसको भी रखा, तो अब आपको क्या करना है, इन दोनों में से किसी एक को रखना है, ठीक। अगर इन दोनों में से किसी एक को नहीं रखना, इसको रखे तो इसको रख लीजिए, या फिर अगर इन दोनों को रखे, इसको रखे तो इसको रखे। इस तरीके से आप अपना एक टीम बना सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि इन सारे टीम प्लेयर्स में से किसी चार प्लेयर्स को आपको अपने टीम में शामिल करना है, समझ गए। यहां से आपको ट्रम्प प्लेयर निकलने वाले हैं, तीन से चार प्लेयर यहां से डी टी निकलेंगे। अब आइए बात करते हैं, हम लोग सीधा चलते हैं और टीम क्रिएट करते हैं। ये देखिए, यहां पर मैंने इस तरीके से एक टीम रेडी किया। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पर मैंने सैम बिलिंग्स को रखा अपने टीम के अंदर, जेम्स विंस को रखा, मैट रेनशा को रखा, के पीटरसन को रखा, हेनरिकस को रखा, नेसर को रखा, और यहाँ से मैंने नाथन मैक्सविनी को रखा, शान एबॉट को रखा। अब देखिए ध्यान से समझिएगा मैंने क्या किया। जो मैंने फॉर्मेट आपको बताया, पैटर्न बताया, मेरी टीम आप देखिएगा हर टीम मेरी ऐसे ही बनती है। मैंने यहाँ से दो प्लेयर्स को उठा लिए जो मैंने चार ट्रम्प प्लेयर बताए, तो मैंने यहाँ से किसी एक को रखा, फिर यहाँ से नाथन मैक्सविनी को रख लिया, ठीक है। हो सकता है कि ये स्पेंसर जॉनसन फ्लॉप हो जाए, तो आपको क्या करना है, इस टीम से स्पेंसर जॉनसन को हटा देना है, ठीक है। स्पेंसर जॉनसन को हटा के आप यहाँ पे एम स्विप्सन को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। कोई एम स्विप्सन को शामिल कर लिया। अब क्या करना है, किसी एक मेरे भाई यहाँ से एक्स बार्टलेट को रख लिए, तो क्या हो गया कि एक एक प्लेयर सबके टीम में रोटेट हो गया। अगर वो नहीं चला तो वो, वो नहीं चला तो वो, और जिसके टीम में वो डी टी बनेगा उसकी टीम अपने आप ऊपर चली जाएगी, ठीक है। इस तरीके से एक टीम आपने यहाँ पर रेडी कर लिया। अब क्या करना है, मान लेते हैं कि यहां से आपको और भी रोटेशन के थ्रू चलना है। मान लेते हैं कि हो सकता है कि यहां से विंस फ्लॉप हो जाए, कॉलिन मुंडो चले। एक और चीज है जो मैं आपको बताने वाला हूं, इस तरीके से आपको टीम जो है रोटेट करना है। ये मैंने इस तरीके से एक टीम बना दिया है, इसको फिलहाल के लिए सेव कर देता हूं मैं।
यहां से या इसको सेव नहीं करता मैं, इसी पैटर्न पे एक और चीज बताता हूं, आप समझिएगा बात को। एक और चीज, मुझे जो थोड़ा सा डाउट सा आ रहा है वो डाउट आ रहा है ये तीन प्लेयर पे। ध्यान दीजिएगा इस बात को जो मैं अभी आपको समझाने वाला हूं। ये तीन प्लेयर को देखिए ध्यान से दोस्तों, मुझे ये लगता है कि ये तीनों प्लेयर एक ही में dreamteam के अंदर, dream eleven के dreamteam के अंदर ये तीनों प्लेयर नहीं दिखाई देंगे। हो सकता है ये दोनों, या फिर हो सकता है इन दोनों में से, तीनों में से कोई एक, एक तो नहीं लेकिन दो कंफर्म है, कोई एक यहां से फ्लॉप हो सकता है इन तीनों में से। तो अगर इन तीनों को टीम में शामिल करना है ना तो कम टीम में कीजिएगा, वैसे चलने को तो चल सकते हैं नो डाउट, मतलब तीनों प्लेयर अपने आप में बहुत बढ़िया है, ठीक है। तो मुझे थोड़ा सा डाउट्स आ रहा है, लेकिन फिर भी आप तीनों को रखिएगा तो ज्यादा टीम में मत रखिएगा, रोटेट जरूर कीजिएगा, रोटेशन बहुत जरूरी है। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो मुझे आप लोगों को बताना था, इसलिए आपने टीम मेरी देखी होगी जो पहले टीम बनाया उसमें से या तो मैंने विंस को रखा तो कोलिन मुनरो को नहीं, कोलिन मुनरो को रखा तो विंस को नहीं, ठीक है। अब यहां से मैंने क्या किया, यहां पर मैंने कोलिन मुनरो को हटा दिया, विंस को रखा, विंस के हटाया अगर तो मैंने यहां पर मैट रेनशा को रख दिया। अगर आप मैट रेनशा को रख रहे हैं तो यहाँ पर जोश ब्राउन को रख लीजिए और यहाँ से एक प्लेयर के पैटरसन को रख दिया। इसके बाद जे फिलिपी को रखे या फिर सैम सैम बिलिंग्स को रख दीजिए। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए मैंने क्या किया, एक एक ओपनर दोनों साइड से हटा दिए, ठीक है, ध्यान से समझिएगा। मैंने यहाँ से जेम्स विंस को रखा सिडनी सिक्सर से, तो मैंने फिलिपी को हटा दिया, एक ओपनर यहाँ से भी ड्रॉप कर दिया। और मैंने यहाँ से जोश ब्राउन को रखा तो यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, यहाँ से कोलिन मुनरो को हटा दिया और मैंने उसके जगह पे मैट रेनशा को रख दिया। और मैंने यहाँ से फिलिपी को हटाया तो फिलिपी को हटाने के बाद मैंने यहाँ पर क्या किया, के पैटरसन को रख दिया। आप चाहें तो के पैटरसन की जगह पे यहाँ पे आप जे डेविस को भी रख सकते हैं, जॉर्डन सील को भी रख सकते हैं। इस तरीके से रोटेशन करना है। अब ये यहां से ये प्लेयर हो गए। अब आइए चलते हैं हम लोग सीधा ऑलराउंडर सेक्शन में। यहां से मैंने एक मैन एम हेनरिकस को रख दिया, मैट नेशर को रख दिया, दो प्लेयर। और फिर मैंने यहां पर रख दिया एक कुमेन को, बेन ड्वार्सियस और मिचेल स्वेप्सन, ठीक है। दो दो बॉलर दोनों साइड से हमने रख लिए। ये कंडीशन वाइज है, अभी बाकी का जब टीम बनाऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा। और जो कैप्टन है वो ब्रह्मास्त्र वाले फॉर्मूले से ही हम लगाएंगे। तो ये दोस्तों जो था ये सारा डिटेल्स जो मैंने आप लोगों को अभी शेयर किया, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। जहां नहीं समझ में आए कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं कमेंट का सेशन एक बहुत जल्द लेके आने वाला हूं जिसमें सिर्फ आप लोगों के कमेंट का ही मैं जवाब दूंगा। तो ये सारा डिटेल्स रहा। अभी इंडिया और साउथ अफ्रीका के टेस्ट का वीडियो आएगा जीएल एक्सपर्ट वाले चैनल पर। जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोनों चैनल अभी तक, जिन जो लोग मेरे भाई नए आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। यहाँ पर आ, मेरे से क्या गलती हो रही है, क्या समझ में नहीं आ रहा है, उसका जवाब दूंगा और उसे सुधारने की कोशिश करूंगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।